नमस्कार दोस्तों आपका मेरे चैनल चम्क्यू रिव्यू में स्वागत हैं मेरा नाम है रजनी और आज मैं रिव्यू करने जारू इंग बहुती ऑसम मोबाईल अप का जो आपको आपकी हर इंपॉर्टिन डेट्स याद दिल्वानी में मदद करेगी क्योंकि आजकल की विजी लाइफ में इंपॉर्टिन डेट्स याद दखना थोड़ा मुश्किल है बड़ आपकी इस मुश्किल को आसान बनाएगी यह एप इससे पहले कि मैं एप का रिव्यू करूँ प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कीजिए तो आईए रिव्यू करते हैं इस एप का क्या आपको भी अपनों के बर्डे और एनिवर्सरी तब याद आते हैं जब वो शोशल मीडिया पे अपलोड करते हैं क्या आपको भी इंपॉर्टन डेट्स टाइरी में डूनने की ज़वत पड़ती है तो अब आपको परिशान होने की ज़रूरत नहीं और ना ही कोई इं आपके अगर कोई डॉक्टर का विजिट है उसके बारे में आपको याद दिलाएगी यह आपके मोबाइल एपस का कोई सब्सक्रिप्शन होता है इंवेस्टमेंट की डेट्स हो यह बिसिकली एक डिजिटल डायरी का काम करती है आप जो लिखते हो अपनी डायरी में तो व अपने मोबाइल में भी फोटो सेफ करते हैं लैप्टॉप में भी करते हैं और इसमें भी कर सकते हैं बेफिक्र होकर तो चलिए इसे कैसे यूज करते हैं इसमें लॉग इन बिल्कुल बहुत ही आसान है तो इसके बारे में जानते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं यह सिर्फ इमेल आपको चल जाएगा यह देखे फोन नमबर डाल सकते हैं और लोकेशन भी डाल सकते हैं और यह easy sign up हो गया अब मैं आपको key date add करके दिखाते हूँ एड कीज़िए जैसे मान लीजी वह blood test है आपका कोई तो आप यहां पे फिल करेंगे blood test यहां पे select करेंगे category health आपको blood test करवाना है आप blood test के लिए अप इसको टिक कीज़िए location डालेंगे कि आपकी किस जगे blood test है मैं south फिर हम डालेंगे जिस दिन आपका ब्लड टेस्ट होना है उस दिन की डेट टाइम डालेंगे जिस भी वक्त आपका कोई भी टेस्ट है कुछ भी इवेंट है आप उस टाइम को यहाँ पर फिल कर सकते हैं रिमांडर करेंगे की आपको कितने देरे पहले रिमांडर चाहिए मैंने एक गंटे पहले लिखा थेकर अपको कीडेट प्रो में मिल जाएगा है कीडे का आपको टाइटल लिख ना है मैने का यए को मुकांगे हूं लिख रहे ह्यों कैटेगरी से लेक्ट करेंगे फैमिली और बड़ी पे क्लिक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे किस जगे इवेंट है किस जगे परड़ी पार्टि ए एनिवर्स्टी पार्डिय और परी जान रहे हैं फिर यहां पर description लिखेंगे कि किस का birthday है क्या special housing फिर हम date सिलेक्ट करेंगे किस दिन birthday है किस दिन event है कोई साभी फिर time सिलेक्ट करेंगे कि किस पज़े आपको घर से निकलना है या किस टाइम आपको reminder चाहिए फिर हम reminder option करेंगे कि आपको किस time reminder चाहिए मैं 30 minutes before कर रहे हूं event के पहले और यह आपका key date save हो गया और आपको mobile पर notification आ जाएगी एक बार और यहां से आप इसको share भी कर सकते हैं अपने दोस्तों के पास कि अगर आपको कई लोगों को बुलाना है साथ में चलने के लिए तो आप उनको यह invitation भेज़ सकते हैं whatsapp के दूरू, facebook के दूरू या twitter के दूरू और यह आपका हो गया अगर फिर भी आपको कुछ समझ नहीं आता तो आप tutorial में जाकर यहां पर tutorial देख सकते हैं कि कैसे क्या fill करना है इसको कैसे operate करना है इसमें आपको सारी जानकारी मिल जाएगी इसमें बहुत सारी categories हैं जिसके according आप key date सेव कर सकते हैं कैलेंडर में जितने ज़्यादा dark dates होंगी उसका मतलब उस दिन आपके उतने ही ज़्यादा key dates होंगे key dates free account में आपको यह सब features मिलते हैं So guys, वक्त आगया है key dates app को rating देने का मैं key dates app को देती हूं 5-8 rating क्योंकि इसके वज़े से मेरी life तो हो गई है बहुत आसान अब मुझे diaries में देखने की ज़वत नहीं कि आज के दिन क्या है किसका birthday है किसकी anniversary है अब इस चंजट में मुझे नहीं पढ़ना है और उन लोगों को तो ज़रूर ये डाउनलोड करने चाहिए जो अपनी BBO का birthday भूल जाते हैं अगर अपनी BBO की डांट से बचना चाहते हैं तो ये app ज़रूर डाउनलोड करें So guys, ये था आज का मेरा review अगर ये review आपको पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कीजिए और आने वाले वीडियोज की ताकि आपको जानकारी मिलती रहे है